Hello friends, welcome back to my channel. जैसा कि आप सभी जानते हैं, अब सर्दियों का मौसम आने वाला है तो इस मौसम में सर्दियों वाले पौधे लगाए जा रहे हैं। उसमें से सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाला पौधा गुलदाउदी का होता है, पिटूनिया का होता है। लेकिन आज मैं इस वीडियो में आपको गुलदाउदी की कटिंग लगाना बताऊंगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग कैसे तैयार कर सकते हैं, किस महीने में आपको गुलदाउदी की कटिंग तैयार करनी चाहिए और कौन सी खाद देनी चाहिए, किस तरह की मिट्टी तैयार करनी चाहिए जिससे आप मेरी तरह भर भर के फूल सर्दियों में ले सकते हैं। पहले भी मैंने आपसे वीडियो शेयर किया था जो आपने शॉर्ट में देखा ही होगा। वैसे मैं बता दूं, आपने बहुत सारे ऐसे वीडियो देखे होंगे, अलग-अलग टाइम पर बताते रहते हैं कि कटिंग आप गुलदाउदी की कटिंग आप इस मौसम में लगा लीजिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसका एक प्रॉपर सीज़न होता है, उसी मौसम में आप गुलदाउदी की कटिंग लगाएंगे तभी उसकी अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। ये जो वीडियो में आप फूल देख रहे हैं ये मेरे पिछले साल की गुलदाउदी है जिसे मैंने कटिंग से तैयार किया था। तो आज मैं बताऊंगी आपको कि इसको आप कटिंग से ज़्यादा से ज़्यादा कैसे तैयार कर सकते हैं। पहले तो मैं बात करती हूँ कि इसे किस मौसम में लगाना चाहिए। वैसे तो आप वीडियो देखते होंगे, उसमें बताते रहते हैं कि जुलाई से अगस्त के बीच में इसकी कटिंग लगा दीजिए, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। जहाँ पर ठंडा थोड़ा मौसम होता है वहाँ पे जुलाई से अगस्त के बीच में इसकी कटिंग चल जाती है। प्रॉपर ढंग से इसकी कटिंग यूपी साइड जहाँ पर थोड़ा सा गर्म मौसम होता है वहाँ बारिश के बाद ही चलती है। लगभग आपको इसकी कटिंग सितंबर से अक्टूबर के बीच में लगानी चाहिए। सितंबर से अक्टूबर के बीच में हल्की हल्की सी बारिश होने लगती है और मौसम भी ठंडा हो जाता है, तो इसकी कटिंग बहुत जल्दी चल जाती है। और अगर आप सही मौसम में लगाते हैं तो हर पंद्रह दिन में इसकी नई कटिंग तैयार कर सकते हैं। एक ही पौधे से आप कटिंग बहुत सारी ले सकते हैं, बस आप इसे सही समय पर लगाइए जब ये अच्छे से ग्रोथ पकड़ता हो। तो सितंबर से अक्टूबर के बीच का महीना बहुत अच्छा होता है। आप एक पौधे से काफ़ी सारी कटिंग तैयार कर सकते हैं। हर पंद्रह दिन में इसकी प्रूनिंग करते रहिए और उन्हीं प्रूनिंग को कटिंग के रूप में इस्तेमाल करिए और लगा लीजिए। और फ्रेंड्स, इसके लिए गमले का साइज़ आपको लगभग 10 इंच का लेना चाहिए। अगर आप कटिंग अलग-अलग तैयार कर रहे हैं तो इसके लिए आप 4 से 5 इंच का भी गमला ले सकते हैं। अगर डायरेक्ट प्लांट लगा रहे हैं तो 10 इंच का गमला रखिए। और फ्रेंड्स, कटिंग लगाने के लिए मिट्टी तैयार करने का तरीका वैसे तो मैंने बताया हुआ है, फिर भी मैं बता दे रही हूँ। मैंने यहाँ पर इसके लिए कोकोपीट लिया है, थोड़ा सा सैंड लिया है और गार्डन सॉइल लिया है। आप मेरी मिट्टी पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, बारिश हो गई है तो इसकी वजह से ये थोड़ी गीली हो गई है। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है इसमें अभी आपको खाद का उपयोग नहीं करना है। गुलदाउदी का पौधा थोड़ा सॉफ्ट होता है। अगर आप अभी खाद का यूज़ कर लेंगे तो आपका पौधा जल जाएगा और ख़राब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने तो मिट्टी तैयार कर ली है और अपना गमला भी तैयार कर लिया है। अब इसकी कटिंग कैसे लगानी चाहिए वो भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। अगस्त के महीने में बारिश हुई थी तो मैंने ये कटिंग तैयार कर ली थी, जिससे काफ़ी सारे पौधे मैं अब और बनाने जा रही हूँ। इसे ही प्रूनिंग करके मैं कटिंग लगाना बताऊँगी। कटिंग लगाने के लिए आपको लगभग तीन से चार इंच का कटिंग ले लेनी है और इसकी जितनी भी नीचे की पत्तियाँ हैं उन्हें हटा देना है। पत्तियाँ नीचे रहेंगी तो कटिंग सड़ने के चांसेस होते हैं और इसको दबाकर अच्छे से अपने गमले में लगाना है। ऐसे ही नहीं रखना है। कुछ लोग ऐसे ही रख देते हैं, फिर ये गिर जाती है और गल जाती है कटिंग। तो इसको थोड़ा सा दबाकर आप इससे कटिंग तैयार करिएगा। ये मैंने पिछले महीने आपको बताया था कि मैं अभी कटिंग लगाने जा रही हूँ, जिसका शॉर्ट में वीडियो शेयर किया था। इसकी ग्रोथ देखिए आप कितनी अच्छी हो गई है। इसी को प्रून कर कर के मैं हर पंद्रह दिन में कटिंग तैयार कर लेती हूँ और एक से दो गमले मेरे तैयार हो जाते हैं। इसकी कटिंग ऐसे ही लगाई जाती है। पहले आप इसे सही मौसम में लगा दीजिए, उसके बाद इसकी प्रूनिंग करिए और उससे और नए पौधे तैयार कर लीजिए। फ्रेंड्स, गुलदाउदी की आप जितनी ज़्यादा प्रूनिंग करेंगे ये उतनी ही ज़्यादा घनी होगी और लगभग दिसंबर तक इसके काफ़ी सारे पौधे भी आपके पास तैयार हो जाएँगे। तो इसकी प्रूनिंग आप हर पंद्रह दिन में अभी करते रहिए और नए नए पौधे तैयार करते रहिए। फ्रेंड्स, गुलदाउदी से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारे वीडियो डाले हुए हैं। इसमें कुछ एफेक्ट्स का इफ़ेक्ट हो जाता है, उसके लिए मैंने पेस्टिसाइड भी बताया है और इसको कौन सी खाद देनी चाहिए वो भी मैंने बताया है। बहुत सारी चीज़ें हैं, समय समय पे इसकी केयर कैसे करनी चाहिए, इसको किस रंग की है, कैसे पहचाने, वो भी सब बताया है। तो उन सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और फ्रेंड्स, जो आप कटिंग करते समय जब पत्तियाँ निकालते हैं उनको आपको फेंकना नहीं होता है, उनका यूज़ भी मैं बताऊँगी कि इनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और क्या इनका उपयोग है। लास्ट तक बने रहिएगा, देखते रहिएगा। तब तक मैं गुलदाउदी की सारी कटिंग लगाकर दिखाती हूँ कि इस तरह से आपको लगानी चाहिए। एक गमले में लगभग छः से सात कटिंग लगानी चाहिए। कुछ कटिंग नहीं चलती हैं और कुछ कटिंग चल जाती हैं, तो ये पंद्रह दिन में आपको तैयार होकर मिल जाएँगी। और फिर जब इनकी ग्रोथ अच्छी हो जाए फिर इन्हें प्रूनिंग करिए और इन्हें फिर से एक नया गमला तैयार करके लगा लीजिए। और फ्रेंड, जब पंद्रह दिन में ये घनी हो जाए उसके बाद इसमें आपको खाद देनी है। आप इसमें सरसों की खली दे सकते हैं, इसके अलावा डीएपी दे सकते हैं। देने का तरीका मैंने बताया हुआ है।
तो देखिए फ्रेंड्स, एक गमले से मैंने दो गमले और तैयार कर लिए हैं। ये मेरा पहले का लगाया हुआ है जो मैंने आपको शॉर्ट में वीडियो शेयर किया था, जिसकी ग्रोथ अब अच्छी हो गई थी। इसकी भी मैंने प्रूनिंग कर दी है और इससे भी पौधे तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो पत्तियाँ बचती हैं इसका उपयोग भी मैं बता दे रही हूँ। इसको आपको फेंकना नहीं है, ये बहुत ही अच्छा खाद का काम करती हैं। जिस पौधे से आपने इसकी कटिंग की है उसी में आपको यूज़ करना है। कुछ दिन के बाद ये खाद के रूप में कन्वर्ट हो जाएंगी और आपके पौधे को पोषण देंगी। पोषण मिलेगा तो आपको आपके पौधे और अच्छे दिखाई देंगे। और फ्रेंड्स, एक बात का और ध्यान रखिएगा कि आपको अपनी गुलदाउदी को पानी से बचाना है। जो ज़्यादा बारिश हो रही हो तो इन्हें हटा कर रख लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा बारिश में ये पौधे बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। ऐसे ही मेरी बताई हुई जानकारी को लेकर आप अपने पौधों का ख्याल रखते रहिए। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.